हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी का हलवा, जो खाने में बहुत ज़्यादा testy है और ये हलवा आप janmashtami में बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी सूजी और सेम कटोरी से मैंने एक कटोरी लिया है चीनी और यहाँ पर मैंने आधा कटोरी धनिया लिया है और यहाँ पर मैंने चार चम्मच घी लिया है। मैंने बड़े चम्मच से चार चम्मच लिया है। तो यहाँ पर मैंने गैस को पर कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इसमें मैं डालूँगी धनिया को और इसे इस तरह से मिलाते रहूँगी जब तक धनिया में अच्छा सा खुशबू ना आ जाए। तो ये देखिए धनिया में अच्छे से खुशबू आ गया है, तब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो इसे ठंडा होने के बाद मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी लिया है और इसमें मैं धनिया को डाल देती हूँ और इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच चीनी। अब मैं पीस लेती हूँ इसे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है। तो इसे मैं एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर घी डाला है। घी गर्म हो गया है तो इसमें मैं डालूँगी सूजी को और इसे इस तरह से मिलाते रहूँगी जब तक सूजी में हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए, तो सूजी में कलर है जो चेंज हो गया है। तो इसमें मैं डालूँगी चीनी को। चीनी डालने के बाद तुरंत मैं इसमें पानी डालूँगी। तो मैंने यहाँ दो कप पानी डाला है और अच्छे से इसे मिला लूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है। हमारा हलवा है जो तैयार हो गया तो मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ और गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो इसे ठंडा होने के लिए मैंने अच्छे से फैला दिया है। तो ये देखिए ये ठंडा हो गया है, तब मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। आप चाहे तो अपने मनपसंद शेप में भी इसे काट सकते हैं। तो ये देखिए, तब मैं इस पर डालूँगी पिसा हुआ मसाला को। इस तरह से मैं फैला दूँगी। इससे जो हलवा में टेस्ट है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपने नहीं बनाया है तो एक बार इस तरह से आप ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ऊपर से मैंने डाला है थोड़ा सा नारियल, कद्दूकस किया हुआ नारियल को। तो अगर आपने नहीं बनाया है तो एक बार मेरे तरीके से आप बनाकर देखिए, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो इस रेसिपी को घर पर आप ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करना ना भूलना। Thank you.